एक विश्लेषक के अनुसार, नवीनतम विकास में बाल्टीमोर पुल त्रासदी के बाद बीमाकर्ताओं को पाँच डॉलर और चालीस सेंट बिलियन तक का नुकसान हो सकता है। फ्रांसिस स्कॉट की ब्रिज के ढहने से बीमाकर्ताओं को दावों में अरबों डॉलर का नुकसान हो सकता है। एक विश्लेषक ने इसे चार डॉलर बिलियन तक आंका है, जो इस त्रासदी को एक रिकॉर्ड शिपिंग बीमा हानि बना देगा। 28 मार्च 2024 को सिंगापुर के ध्वज वाले कंटेनर जहाज के दुर्घटनाग्रस्त होने और ऐतिहासिक पुल को नष्ट करने के बाद चार लोग अभी भी लापता हैं, जिन्हें मृत मान लिया गया है। एओन बेनफील्ड के विश्लेषक सोफी वाटर्स ने कहा कि शिपिंग बीमा दावे के लिए घाटा अब तक का सबसे अधिक हो सकता है। उन्होंने कहा कि एओन ब्रिज की संपत्ति पॉलिसी के लिए बीमा दलाल था। पुल के ढहने से संयुक्त राज्य अमेरिका में पुराने बुनियादी ढांचे की सुरक्षा पर सवाल खड़े हो गए हैं। पुल 1950 में बनाया गया था और 2016 से इसे संरचनात्मक रूप से कमजोर माना गया था। राष्ट्रीय परिवहन सुरक्षा बोर्ड ढहने के कारण की जांच कर रहा है।